हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी इन वर्कशीट्स को काफ़ी ज़्यादा इंजॉय कर रहे होंगे। एंड आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कक्षा सात की Worksheet No 20, जो कि 23 सितंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का विषय है बच्चों विज्ञान। और हम जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है पादपों में पोषण। तो चलिए शुरू करते हैं। आपने क्या सीखा? सभी जीवों को खाद्य की आवश्यकता होती है, जिसका उपयोग वे अपनी वृद्धि एवं शरीर के रख-रखाव के लिए तथा आवश्यक ऊर्जा प्राप्ति के लिए करते हैं। तो इस संसार में, इस पूरी दुनिया में जितने भी प्राणी हैं, जीव जंतु हैं, हर कोई भोजन खाता है और इस भोजन से हमारे शरीर की वृद्धि होती है, विकास होता है और साथ ही साथ हमारी जो ऊर्जा की आवश्यकता है वो पूरी होती है। अगर हम हरे पादप की बात करें तो वो प्रकाश संश्लेषण करते हैं और इससे अपना भोजन खुद बनाते हैं, यानी कि संश्लेषित करते हैं। अब हरे पादप को कौन-कौन सी चीज़ें चाहिए होती हैं? तो पहला है कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा है जल और तीसरा है खनिज। कार्बन डाइऑक्साइड उन्हें हवा से मिलता है, जल वो अपनी जड़ों से ज़मीन से खींच लेते हैं और खनिज भी वो इस जल के साथ ही ले लेते हैं। तो इन सभी चीज़ों की ज़रूरत होती है उन्हें अपने भोजन को संश्लेषित करने के लिए। और प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड, जल एवं सूर्य का प्रकाश अनिवार्य रूप से आवश्यक है। यानी क्लोरोफिल भी बहुत ज़रूरी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी बहुत ज़रूरी है, जल भी बहुत ज़रूरी है और सूर्य का प्रकाश भी बहुत ज़रूरी है। इनके बिना फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती ही नहीं है। ठीक है, तो ये चारों चीज़ें पौधों में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है प्रकाश संश्लेषण करने के लिए। ठीक है, इसके बाद है कार्बोहाइड्रेट जैसे जटिल रासायनिक पदार्थ प्रकाश संश्लेषण के उत्पाद हैं। यानी कि जब पौधों को ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है और उसके बाद कार्बोहाइड्रेट बनता है। ठीक है, तो प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम में क्लोरोफिल की सहायता से पत्तियों द्वारा सौर ऊर्जा का संचयन किया जाता है। यानी जो पौधों में उपस्थित होती है क्लोरोफिल, उससे ही जो हमारी सूर्य का प्रकाश है वो पत्तियों में, पौधों की पत्तियों में स्टोर हो जाता है। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं कि प्रकाश संश्लेषण में उत्पादित ऑक्सीजन का उपयोग सभी जीवों द्वारा उनकी उत्तरजीविता के लिए किया जाता है। तो हम सब जानते हैं कि पौधे प्रकाश संश्लेषण करते हैं और प्रकाश संश्लेषण में वो कार्बोहाइड्रेट के साथ-साथ एक चीज़ और बनाते हैं और वो है ऑक्सीजन। और ये जो ऑक्सीजन है ये हम सभी जीव जब सांस लेते हैं तब ऑक्सीजन का ही इस्तेमाल करते हैं। यानी कि पेड़ पौधे हम सभी के लिए इतने ज़्यादा ज़रूरी हैं, अगर वो ना हो तो हमें शायद ऑक्सीजन नहीं मिलेगी।
उसके बाद है कवक अपना पोषण मृत एवं अपघटित जैव पदार्थों से प्राप्त करते हैं, यानी कवक जिसको हम सिंपल भाषा में फफूंदी कहें तो फफूंदी अपना भोजन कहाँ से प्राप्त करते हैं? मृत पदार्थों से और अपघटित जैव पदार्थों से प्राप्त करते हैं। और इसलिए क्योंकि ये मृत पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, इसलिए ही इन जीवों को कहा जाता है मृत जीवी। अमरबेल जैसे पादप परजीवी होते हैं, क्योंकि अमरबेल किसी दूसरे पादप के ऊपर रहता है और उसी से अपना भोजन ग्रहण करता है, तो वे परजीवी पादप से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। परपोषी, सॉरी, अमरबेल परजीवी है और जिस पादप पे, जिस पौधे पे अमरबेल रहता है उसको हम कहते हैं परपोषी पादप। उसके बाद है कुछ पादप एवं अन्य सभी जीव अपने पोषण हेतु दूसरे जीवों पर निर्भर होते हैं, जैसे कि छत्रक ये दे रखा है, इसको विषम पोषी कहते हैं। जैसे हम लोग हैं, इंसान हैं, अपने भोजन की आवश्यकता के लिए या तो दूसरे पौधों पर निर्भर करते हैं या फिर हम किस पे निर्भर करते हैं, जीव जंतुओं पे, तो इसलिए हम कहलाएंगे विषम पोषी। ठीक है, अब इसके बाद हमें तीन प्रश्न दे रखे हैं। पहला है अमरबेल उदाहरण किसका है, परजीवी का है, इसके मैं आंसर लिखकर भी दिखाऊंगी। दूसरा है प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या आवश्यक है, और तीसरा प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण में डैश उत्पादित होता है, तो हमने ऊपर ही देखा कि कार्बोहाइड्रेट बनता है। तो चलो इनके आंसर मैं लिखकर दिखाती हूँ आप सभी को। तो देखिए पहले प्रश्न में आप लिखेंगे अमरबेल उदाहरण है परजीवी का। दूसरा प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या आवश्यक है, तो आप इसका आंसर लिखेंगे कि प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड, जल एवं सूर्य का प्रकाश अनिवार्य रूप से आवश्यक है। ठीक है, अब हम देखते हैं तीसरा प्रश्न। इसमें हमसे पूछा हुआ था कि प्रकाश संश्लेषण में कार्बोहाइड्रेट क्या उत्पादित होता है, तो हम लिखेंगे प्रकाश संश्लेषण में कार्बोहाइड्रेट उत्पादित होता है। तो ये थी आज की हमारी Science की worksheet जो इस पूरे चैप्टर की समरी थी। I hope आपको ये पूरा चैप्टर अच्छे से समझ में आ चुका होगा। लेकिन अगर कोई आपका डाउट रह गया है, कोई चीज़ है ऐसी, कोई कॉन्सेप्ट है जिसमें डाउट है, तो कमेंट सेक्शन में आप उसे क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे की वीडियोज़ आपको टाइम पे मिलती रहें। Thank you.